चार देशों के दिगजों का रिकोर्ड तोड़ गया ये बंगलादेशी खिलाडी बंगलादेश एक ऐसी टीम है जहां से अब लगातार अच्छे बैट्स में निकल रहे हैं और इस समय यह टीम एशिया की नमबर दो टीम है भारत के बाद एशिया में पहले पाकिस्तान का नाम आता था लेकिन अब बंगलादेश का नाम आता है और अब तो कई दिगजों का रिकोर्ड तोड़ गया ये बंगलादेशी खिलाडी और कोई नहीं बंगलादेश का यह खिलाडी और कोई नहीं बलकि बंगलादेश का पूर्व कप्तान मुशिपिकर रहीम है मुशिपिकर रहीम के वंडे में 6000 रन पूरे हुए हैं और उन्होंने स्टीव वाज जैसूरिया जैवर्देने अज्रुदीन समेत साथ खिलाडियों का रिकोड तोड़ दिया है श्रीलंका के खिलाफ नो रन बनाते ही मुशिपिकर रहीम ने वंडे में अपने 6000 रन पूरे कर लिए श्रीलंका के खिलाफ दूसरे वंडे के दोरान बंगलादेश के मुशिपिकर रहीम ने एक बड़ा कार्णामा अपने नाम कर लिया है मुशिपिकर रहीम ने नौरन बनाते ही वंडे में अपने 6000 रन पूरे कर लिए रहीम ने 201 पारियों में अपने 6000 रन पूरे किये इस आंकडे को छूते ही रहीम ने कई दिगजों को पचार दिया है रहीम ने तिलकरतने दिलशान अजरुदीन राना तुंगा यूनिस खान शोहे मलिक स्टीवन फ्लेमिंग जैसूर्या और जैवर्देने ब्रेंड मकेलम और स्टीव वा और एलन बॉर्डर इन सभी के रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं एलन बॉर्डर से भी कम पारियों में अपने 6,000 रन पूरे करने वाली ये एक अलग रिकॉर्ड नाम करा है मुश्पिकर रहीम ने अपने नाम मुश्पिकर रहीम तीसरे बंगला देशी हैं जिसने बंडे में 6000 रन पूरे किये हैं सबसे पहले नाम आता है तमीम इकबाल और उसके बाद शाकिब अलसन का आपको बता दें शिलंका के खिलाब मुशिपिकर रहीम ने अपना अर्दुष्य तक जड़कर ये काणनामा रच दिया मुशिपिकर रहीम के करियर की खास बात ये है कि उन्होंने 2005 में इंटरनेशनल किर्केट में डेब्यू किया था लेकिन साल 2006 में वो बंगलादेश के अंडर 19 कपतान बन गए थे